आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम पाँच बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, इस वीडियो में सबसे पहले मानदेय पर चर्चा करेंगे और उसके बाद कुछ और भी तरह की समस्याएँ हैं, कुछ सवाल हैं, उन पर भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे, उत्तर प्रदेश के हरदोई ज़िले से मीरा दीक्षित बहन आती हैं, जिन्होंने अपने यहाँ से एक कमेंट किया है ऑल इंडिया को, मैसेज स्वरूप अवगत भी कराया है कि मेरा आधार में जो नाम है वो मीरा दीक्षित है और बैंक में मेरा जो नाम है वो मीरा देवी है। शायद इसी वजह से मेरा दो महीने का मानदेय पैंतालीस सौ वाला नहीं आया है। पीएलआई आई थी उनतीस मार्च को। बस कृपया मुझे बताएं, मुझे अपना नाम आधार में बदलवाना चाहिए या बैंक खाते में। हाई स्कूल मार्कशीट में भी मेरा नाम मीरा देवी है, कृपया सुझाव दें मुझे क्या करना चाहिए। साथ ही यहाँ पर आप देखिएगा, वैसे तो अगर इन फ्यूचर इनको ज़रूरत पड़े तो आधार का ही केवल नाम अपना संशोधन करवा लें, बजाय कि आप बैंक का बदलें और साथ ही साथ फिर हाई स्कूल की मार्कशीट का, क्योंकि वो संभव नहीं है। जो हाई स्कूल की मार्कशीट में है वो ही सही है और उसके अलावा वही आपका बैंक में भी है। तो दो तरह से आप देख रही हैं प्लस पॉइंट इस चीज़ के मिलते हैं और एक आधार का जो आसानी से संशोधन भी हो जाएगा, लेकिन उसके लिए भी शायद आपको कहीं ना कहीं कुछ वो जो कागज़ बनते हैं तहसील से, जैसे कि निवास टाइप से या जाति, वो कहीं ना कहीं लग सकती है। तो मेरा यहाँ पर कहना है आप बहन को कि पहली बात, अभी अभी तो आप कुछ भी ना करवाएं, यानी इनकी तरह और भी जो बहनें हैं जिनको लगता है कि उनका नाम आधार में बैंक में इस तरह से अलग है, प्रमाणीकरण नहीं हो पाया है, शायद यही वजह हो कि मानदेय ना आया हो, अगर ऐसा सोचती हैं आप तो अभी आप क्या करें, बिल्कुल भी कुछ भी चेंज ना करवाएं। मेरी सलाह है, क्योंकि आपने देखा है तमाम जनपदों से अलग-अलग मैसेज आए हैं कि किसी का कहना है बजट के कारण मानदेय नहीं आया, किसी का कुछ कहना है। ऐसे में मेरी सलाह यही है, बहुत सी बहनों ने यह भी कहा कि उनका सब कुछ सही है फिर भी मानदेय नहीं आया। एक बहन थी जिनका गलत था फिर भी उनका आया। तो कुल मिलाकर के इनसे यही पता चलता है कि सीधा जो है सही कराने की जो है अभी ज़रूरत नहीं है। जल्दबाजी के चक्कर में आप अपना उल्टा पुल्टा ना करने लग जाना, जो है जैसे है वैसे ही रहने दो।
बस आप इस महीने भर इंतजार कर लो। रीज़न ये है कि अभी बहुत से लोगों का नहीं आया है तो सबके साथ आपका भी आ जाएगा। तो जो भी बहनें ऐसा अगर मन में ख्याल ला रही हैं, सोच रही हैं संशोधन करवाने का, तो अभी ना करें। फिलहाल मेरे कहने के अनुसार तो ना करें, बाकी आपके विभागीय अधिकारी अगर आपको कहते हैं करने के लिए तो आप जो वो कहें आप उनके अकॉर्डिंग अपनी डिसीजन ले सकती हैं और करना चाहें तो कर सकती हैं। मैं इसके लिए नहीं कह रहा, जहां पर आधार प्रमाणीकरण होगा वहां पर तो अधिकारी आपको कहेंगे तो तब आप करें, यानी मेरे कहने से ना करें। जब विभाग आपको कहे करने के लिए आप तभी उन चीजों को करें। ये समझ करके सोच करके ना करने लग जाएं कि ऐसा कर लेंगे तो मानदेय आ जाएगा। मानदेय वैसे भी आपका आएगा, इस वजह से मानदेय किसी का भी बाधित नहीं है, जहां तक चीजें समझ में आ रही हैं। बात करें आजमगढ़ जिले की, यहां से एकता सिंह बहन आती हैं, उन्होंने ये छुट्टी के विषय में देखिएगा कैलेंडर भेज दिया है। हाल ही में एक बहन ने दो तीन दिन पहले पूछा था कि कितनी छुट्टियां मिलती हैं, तो आंगनबाड़ी बहनों, समेकित बाल विकास सेवा परियोजना में आंगनबाड़ी केंद्र की वर्ष में कुछ छुट्टियां ये निर्धारित हैं, जिनमें कि आपको हम बताना चाहेंगे सभी रविवार की जो बावन रविवार होते हैं वो छुट्टियां आप समझ लो मिलती हैं। बसंत पंचमी एक दिन का अवकाश मिलता है, होली का भी एक दिन का, महाशिवरात्रि का एक दिन का और तीज का एक दिन का, दशहरा पर दो दिन का अवकाश, दीपावली पर एक दिन का अवकाश, छठ पर दो दिन का अवकाश, गोधन भैया दूज पर एक दिन का अवकाश, रामनवमी पर एक दिन का अवकाश, जीउत वाहन पर जो है यहाँ पर एक दिन का अवकाश, ईद उल फितर पर एक दिन का अवकाश, कुल पैंसठ दिन अवकाश के यहाँ पर शामिल हैं। लेकिन बात की जाए ये कब का है, कहाँ का है, तो इसमें ये नहीं लिखा। इसमें लिखा है आराधना कुमारी अलीगंज परियोजना जमुई, ऐसे करके लिख करके आया। तो हो सकता है ये आपके यहाँ जो है बिहार का ये हो सकता है या किसी अन्य स्टेट का हो सकता है, क्योंकि ये केवल इतना ही आर्टिकल है। ऑल इंडिया पर जब भी छुट्टियों के संबंध में समय समय पर चीज़ें दिखाई गई होंगी तो उनमें लेटरों का भी मैं जिक्र करता हूं कि वो लेटर कब का है और कब के वो प्रावधान हैं। समय समय पर छुट्टियों में बदलाव भी होते रहते हैं। तो जैसे छठ पर दो दिन का अवकाश इसमें लिखा, दशहरे पर दो दिन का लिखा, हो सकता है मौजूदा समय में वो एक ही दिन का मिल रहा हो। तो इसीलिए इस इतने मात्र से आप ये मत समझ लेना कि जो है यहाँ पर यही सब सही है। क्यों? क्योंकि समय समय पर बदलाव इनमें होते रहते हैं। अब देखो ये रहा नया वाला जो कि कलेक्ट्रेट आजमगढ़ से जारी है अवकाश तालिका 2024 के लिए। त्योहारों के नाम, तिथि व दिनांक, त्योहारों का नाम, ऐसे सब यहाँ पर दर्शा दिया गया। फिलहाल ये तो सिंपल वाला कैलेंडर है जो कि सबके लिए लागू होता है। छुट्टियां कई प्रकार की होती हैं, जैसे कि यहाँ पर आप सबको पता है सार्वजनिक अवकाश अलग होते हैं और कई तरह के अवकाश होते हैं, तो उनको भी देखना पड़ता है। साथ ही साथ अवकाश के संबंध में दिसंबर जनवरी के टाइम पर आप लोगों को वीडियो दिया गया है अवकाश के संबंध में, नया कैलेंडर आंगनबाड़ी सेंटर के हिसाब से भी चीजें दिखाई गई हैं, तो थोड़ा उस पर फोकस करना और उसको ढूंढ लेना। बात करें अखिलेश यादव बहन की मुरादाबाद से आती हैं।
अप्रैल महीना चल रहा है, अप्रैल महीने से लेकर अगले कई महीनों तक का यह पूरा आप कह लो वार्षिक कैलेंडर आ चुका है आंगनबाड़ी सेंटर पर पढ़ाई से रिलेटेड। तो यहाँ पर ये कुछ चौदह पेज का कैलेंडर है जिसको लेकर के हम अगले किसी वीडियो में इसको दिखाएंगे और सारी चीज़ों को हम बता देंगे। आप सब बहनें उसको ध्यानपूर्वक देख लेना, आप लोगों के लिए काफ़ी कुछ आइडिया लग जाएगा कैसे कैसे अब पढ़ाई और किन किन महीनों पर क्या क्या थीम के आधार पर चीज़ें करानी हैं। बात करें अगले कुछ कमेंट्स की, तो लिखा है, बहन ने सही कहा है कि चार कुर्सी एक मेज सरकार आंगनबाड़ी केंद्रों को जरूर दे। कोई अधिकारी आता है तो दिक्कत हो जाती है, भाई साहब आवाज़ उठाते हैं, आपको माता रानी स्वस्थ रखें। तो यहाँ पर देखिएगा, कुल मिलाकर के मेज और कुर्सियों को लेकर के सवाल उठा था कि आंगनबाड़ी सेंटर पर कम से कम चार कुर्सी एक मेज तो दे देनी चाहिए, इसलिए नहीं कि अधिकारी आएंगे और चेक करेंगे तो उनको ज़रूरत है उनको बिठाने के लिए। उससे ज़रूरी ये है कि तमाम और गतिविधियां मनाई जाती हैं, जैसे कि माता उन्मुखीकरण कार्यक्रम हो गया, जैसे कि पेरेंट्स टीचर मीटिंग हो गया, समझ रहे हैं, जैसे कि अन्य गर्भवती महिलाएं ही आती रहती हैं, एएनएम वगैरह जो अपना टीकाकरण करती हैं सेंटरों पर, उस दौरान भी कई लोग आते हैं, तो उस दौरान ऐसी जो है महिलाओं के लिए भी कुर्सी बहुत ज़रूरी है। और भी कई एंगल से देखा जाए तो कहीं किसी के अभिभावक आ गए तो वो बैठ गए, यानी बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ज़रूरत है। अब हर कोई टाट फट्टी पर तीन से छः वर्ष के बच्चों की अवस्था के अकॉर्डिंग तो बैठेगा नहीं, और वैसे भी ज़रूरत होती तो बैठते बच्चे, लेकिन आज के दौर में काफ़ी सेंटरों पर जो है कुर्सियां और मेज वो पहुंचाई जा चुकी हैं, तो क्यों ना बहुत सभी आंगनबाड़ी सेंटर पर प्रथम दृष्टया कुर्सी और मेज की व्यवस्था शासन को करनी चाहिए। ये चीज़ें सबके काम आएंगी। सामुदायिक गतिविधियां या सेंटर पर अन्य कोई भी कार्यक्रम मनाने होते हैं तो उनमें भी लोगों को बैठने के लिए हो जाएगा, और बाकी टीकाकरण के दौरान गर्भवती, धात्री या जो भी लोग आते हैं अपने बच्चों को लेकर के, उनके लिए भी वो हो जाएगी, और साथ ही बाकी आंगनबाड़ी बहनें वो भी उनके लिए भी हो जाएगा। तो ये कुछ चीज़ें, और बच्चों के बैठने के लिए छोटी वाली कुर्सियां और मेज़ वो भी ज़रूरी हैं, बहुत से सेंटरों पर पहुंचाई भी जा चुकी, लेकिन अभी भी बहुत से जो है इन चीज़ों से वंचित हैं। लिखा गया, भाई गुड नाइट, हम आपसे एक बात पूछना चाहते हैं कि जैसे केंद्र पर तीन आंगनबाड़ी हैं तो सबको मिला करके आठ हज़ार कुछ पैसा मिलेगा अलग अलग, यानी इनको जो है यहाँ पर पूछना है कि जैसे एक केंद्र पर उन्होंने लिखा कि तीन आंगनबाड़ी हैं, अब केंद्र पर तीन आंगनबाड़ी नहीं होती हैं, यानी एक गांव का या तो आप कह लो, ठीक, या तो एक प्राथमिक विद्यालय जब मान लीजिए आपके वहाँ बना हो, वहीं पर तीन तीन सेंटर लगते हों। अब ऐसा नहीं कि एक ही आंगनबाड़ी सेंटर में तीन आंगनबाड़ी हों, तो वो सेंटर अलग हो गए ना, हर आंगनबाड़ी बहन का अपना सेंटर खुद का होता है, तो ऐसे में तीन सेंटर होंगे, ना कि एक जो है केंद्र होगा उस पर तीन सेंटर। केंद्र का आप एक स्थान सोच लो, उसमें तीन लोग होंगे। तो देखो जिसके लिए आया होगा, मुझे लगता है लेटर में मैंने दिखाया था, वो प्रति आंगनबाड़ी के हिसाब से है, ना कि गांव में कितने सेंटर हैं या एक जगह कितने चल रहे हैं तो उन सबको उसमें आठ हज़ार में राशि बांट ली जाए, ऐसा कुछ नहीं है। जिसको मिलेगा उसको आठ हज़ार एक सौ दस रुपये की लागत के हिसाब से खिलौने वगैरह आने हैं। अब वो चीज़ें काफ़ी जगह पहुँचाई भी जा चुकी हैं। ये सारी चीज़ों के संबंध में ऑल इंडिया सब कुछ पहले भी बता चुका है, तो इस बार ये ना सोचें कि सबको उसमें बांट करके थोड़ा थोड़ा दे देंगे, ये नहीं है। जिसके लिए आया है उसी को मिलेगा और पूरा मिलेगा। लिखा सुधांशु भाई नमस्ते भाई, मैं शारदा देवी रहीमपुर जलालपुर अंबेडकर नगर उत्तर प्रदेश से हूँ। सरकार ना तो फरवरी से मानदेय दे रहा है, ना तो बीएलओ का पैसा काफ़ी दिनों से भी नहीं आया। भाई हम लोगों के पास खर्च नहीं है और काम दुनिया भर का, सरकार के पास भेदभाव क्यों रहता है? हम लोग पानी पीकर बिताएंगे। भाई सरकार के पास खबर जरूर भेजना। देखो हमारा काम, मान लीजिए हम तो आवाज़ उठा ही रहे हैं, ये चीज़ें ज़रूरी नहीं है कि सरकार के कानों तक आवाज़ें पहुँचें, क्योंकि उसके लिए कहीं ना कहीं मेहनत हर किसी को करनी है, अपनी संख्या बल बढ़ानी है, लोगों की नज़रें आपकी समस्याओं पर आनी चाहिए, उसके लिए आपको वीडियो शेयर भी करने होंगे, बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर तो आप देखते हो अगर कह दिया जाए कि बहनों लाइक कर दो, तब बहुत सी बहनें हैं जिनका नहीं होता है उनकी बात अलग, लेकिन जो जो कर सकते हैं वो लोग भी लाइक नहीं करते, शायद उनके मन में कुछ ना कुछ अलग चलता रहता होगा। खैर आगे देखिएगा भैया जी, बहन ने सही लिखा है, हम लोगों को कुर्सी मेज मिलना चाहिए, हमारे स्कूल पर तो हम लोग नीचे बैठते हैं। तो इस तरह से देखिएगा यहाँ पर आ, समस्याएं हैं और सरकार गुजरात मॉडल कभी नंद घर के रूप में सेंटर विकसित कर रही है, इस तरह से चीज़ें चल रही। साथ ही लिखा है और विश्व गुरु भी हम लोग बन रहे, और कैसे विश्व गुरु हैं जहाँ पर मासूम बच्चों के लिए छोटी कुर्सियों का इंतजाम भी नहीं हो पाया, आंगनबाड़ी सेंटरों पर एक जो है मेज और चार कुर्सियों का भी इंतजाम नहीं हो पाया, इसके लिए भी आज कड़ी मशक्कत सबको करनी पड़ रही है। अब लाखों की तादाद में सेंटरों में अगर कुछ हज़ार में या कुछ को ही मिल जाए तो ये भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं। लिखा है भैया जी आज हमारी ड्यूटी लगी है और कुछ लिखा गया शिफ्ट में, अब पता नहीं कौन सी शिफ्ट है, और लिखा गया अंबेडकर जी की जयंती पर तेरह चौदह अप्रैल को भोजन भोजनशाला में डॉक्टर अंबेडकर नगर वगैरह इंदौर सभी बहनों को अपनी सेवा देती हैं। भोजनशाला में सभी पूरे देश के बाबा साहब के अनुयायी को भोजन परोसने में हर वर्ष देनी पड़ती है ड्यूटी। तो देखिए आज जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की जयंती थी, जिसको लेकर के उन्होंने यहाँ पर कहा था कि उनकी वहाँ पर भोजनशाला में ड्यूटियाँ लगाई जाती हैं और जो भी उनके अनुयायी हैं उन सबको जो है भोजन वगैरह कराया जाता है। साथ ही लिखा है भाई अब इस संबंध में कोई ऑफिशियल आदेश तो मैंने नहीं देखा है कि विभाग से लिखित में लेटर हो ऐसा कि बहनों ड्यूटी करो, अगर आप में से किसी के पास हो तो ऐसा वहाँ पर तो भेज देना, या मौखिक रूप से ही आपको वहाँ पर ड्यूटी के लिए बोल दिया जाता है तो भी आप बता देना। खैर जैसा भी हो। आगे लिखा है भाई ईद का सलाम कबूल करें और जालौन में भी फरवरी मार्च का मानदेय अभी तक नहीं आया, केवल फरवरी का पीएलआई दो हज़ार पंद्रह सौ हज़ार यानी पैंतालीस सौ ही आया।
तो ये कुछ चीज़ें उन्होंने लिखी हैं। साथ ही लिखा भैया जी जिला एटा में आधार सत्यापन प्रभावी कुछ लिखा गया अधिकारियों ने किए हैं और नहीं है, बहनें परियोजनाओं से वापस लौटकर आई हैं, कोई ना कोई आ, कुछ लगा है कर लगाने का बहाना करते रहते हैं, ऐसे कुछ उन्होंने लिखा। यानी जो उनका आधार सत्यापन का काम होना था उसको लेकर के वो हुआ नहीं है, बहनें वापस आई, इस तरह से लिखा गया। लिखा भैया जी दुनिया के सारे ऐप आंगनबाड़ी को ही दे दिए गए हैं क्योंकि ज़्यादा वेतन देते हैं, ज़्यादा सुविधाएं देते हैं, पूरे दिन कुछ लिखा गया वो रहती हैं और इतना सत्तर हज़ार पर पा रहे हैं और उनके लिए कोई ऐप नहीं है और ना ही कोई काम है, इस तरह से चीज़ें देखने को मिल रही। साथ ही लिखा है फरवरी मार्च दोनों महीने का मानदेय अभी तक नहीं आया है, इतनी परेशानी हो रही है कि क्या बताएं, हमको तो अपने हस्बैंड का डायलिसिस कराना रहता है, किडनी पेशेंट में कहाँ से जो है पैसा आएगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, वाराणसी से आती हैं। अब देखो ये समस्याएं बहनों को बनी हैं तो विभागीय अधिकारी कानों तक आवाज़ जा रही है तो जल्द से जल्द संज्ञान लें। साथ ही एक छोटी सी सलाह है, अगर अपना आयुष्मान कार्ड का देख लेना, अगर बन जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और उसके थ्रू आप जो है कुछ ना कुछ उसमें राहत मिल जाएगी। और ऐसे में लेकिन अभी भी बहुत सी बहनों का डेटा ही फीड नहीं हुआ है, बस सरकार और नेताओं ने बस बातें ज़रूर कर दी हैं, अभी बहुत सी बहनों का आयुष्मान कार्ड बन ही नहीं पाया। अब देखिएगा यहाँ पर लिखा है फरवरी का अभी तक नहीं आया है तो मार्च का भी नहीं आया है। कानपुर देहात आंगनबाड़ी समाजसेवी का है, केवल काम करो, मानदेय का जो है विषय में कुछ मत कहो। भाई जी मेरा नाम राजरानी है, हरदोई से हूँ, मार्च महीने का मानदेय नहीं आया है, ब्लॉक बेहंदर है। भैया जी मेरा मानदेय फरवरी का पूरा पैंतालीस सौ पंद्रह सौ आ गया है, लेकिन पीएलआई नहीं आया है और आते हैं कभी, और मार्च का सेंट्रल गवर्नमेंट पैंतालीस सौ आ गया है, अभी स्टेट का पंद्रह सौ बाकी है। साथ ही एक बहन ने लिखा है यहाँ पर, अरे बहनों चुनाव है इसीलिए सारा पैसा चुनाव में चला गया, इसलिए बहनों के लिए बजट नहीं है, कुछ व्यंग है सरकार पर। आ, लिखा गया है आगे कि मेरा आधार और मार्कशीट में एक ही डेट ऑफ बर्थ है और मेरा में जो है मंथ लिखा गया में पैंतीस सौ रुपये आए हैं, मेरे में इस मंथ में जो है पैंतीस सौ आए हैं, ऐसा उन्होंने लिखा है। साथ ही लिखा है नमस्ते, मैं आंगनबाड़ी रागिनी सिंह कन्नौज से, हमारे यहाँ हमारी सहायिका का फरवरी का पूरा आ गया है बट मेरा पैंतालीस सौ नहीं आया है, फरवरी का पीएलआई नहीं आया है, मार्च का कुछ भी नहीं आया है। पूनम लखीमपुर खीरी से हैं, उन्होंने लिखा है कि भैया जी नमस्ते, मैं पूनम देवी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता ब्लॉक बांकेगंज जिला लखीमपुर खीरी, मेरा मानदेय फरवरी और मार्च का नहीं आया है, पीएलआई आ गई है लेकिन मानदेय नहीं आया है। साथ ही द्रौपदी देवी महाराजगंज से हैं, इनके वहाँ पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का आज जयंती मनाया गया है, तो वहाँ पर आप देखिएगा ग्राम प्रधान और बाकी बहनें हमारी वहाँ पर शामिल रही हैं और भी गांव के ग्रामीण लोग भी वहाँ पर शामिल रहे हैं। आगे ले चलते हैं और आपको बताते हैं आज के इस वाले वीडियो को यहीं तक रखते हैं।